Online survey registration form को फिलअप करने के लिए सबसे पहले अपना नाम पुट करेंगे, फ़र्स्ट नेम लिखेंगे, लास्ट नेम लिखेंगे, नीचे वाली फील्ड में अपना एड्रेस लिखेंगे। एक बात आपने जहन नशीन कर लेनी है, सर्वे फॉर्म के अंदर जितनी इन्फॉर्मेशन आपने पुट करनी है वो सेम टू सेम आपके आईडी कार्ड के साथ मैच करती हो। जो भी चीज़ आईडी कार्ड में लिखी होगी वही आपने यहाँ पे पुट करनी है। अपने एड्रेस के अंदर आपने अपना परमानेंट एड्रेस पुट करना है। मज़ीद इस फॉर्म के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें, जिसमें आप लोगों को बताया गया है कहाँ से आपने इस फॉर्म को डाउनलोड करना है, कैसे आपने इस फॉर्म को सबमिट करवाना है, इस फॉर्म की आखिरी डेट क्या है, इसकी फ़ीस कितनी है, तमाम मालूमात वीडियो के अंदर। तो चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ।
Asslam.o.Alaikum, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद रफ़ी, आप देख रहे हैं Azlaan TV YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म किस तरीके से आपने सबमिट करवाना है, कहां पे सबमिट करवाना है, कंप्लीट गाइड करूंगा आप लोगों को। लेकिन आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते। अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं तो इससे आपका तो कुछ नहीं जाता, हमारी कम अज़ कम हौसला अफजाई हो जाती है। उसके अलावा आप लोगों ने जितनी इन्फॉर्मेशन आज सर्वे फॉर्म में आपने पुट करनी है वो सेम टू सेम अपने आईडी कार्ड के ऊपर आपके साथ मैच करती हो। जो भी बात आप लिखेंगे वो सेम टू सेम आपके आईडी कार्ड पे वैसे ही लिखी होनी चाहिए, चाहे वो आपका एड्रेस हो, आपका नाम हो, आपकी तहसील, डिस्ट्रिक्ट, कुछ भी हो, सेम टू सेम आपने वहाँ पे टाइप करना है। तो बगैर टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। अगर Azlaan TV YouTube channel पे नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए और ऑल पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी इस तरीके की वीडियो टाइम टू टाइम आप तक पहुंचती रहें। तो चलते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर।
मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। अब मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपने इस सर्वे फॉर्म को डाउनलोड करना है और इस पर अप्लाई करना है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए सबसे पहले लिंक पे आप क्लिक करेंगे, इस तरीके का कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस आर्टिकल को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। अगर आप ये पूरा आर्टिकल पढ़ लेते हैं तो इसमें आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी वो तमाम की तमाम क्लियर हो जाएंगी। लेकिन हमारी जो आज की बात है वो है ऑनलाइन सर्वे फॉर्म की रजिस्ट्रेशन। यहाँ पे अब आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जैसा कि ऊपर आप देख रहे हैं ऑनलाइन सर्वे रजिस्ट्रेशन। एक बात आपने जहन नशीन कर लेनी है, जब भी आप कोई फॉर्म फिलअप करने लगे इस तरीके का तो आपके पास अपना आईडी कार्ड होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आईडी कार्ड के ऊपर जितनी इन्फॉर्मेशन लिखी होगी आपने सेम टू सेम एग्जैक्ट वही इन्फॉर्मेशन इस सर्वे फॉर्म में आपने पुट करनी है। सबसे पहले आप अपना नाम लिखेंगे, फर्स्ट नेम लिखेंगे, लास्ट नेम लिखेंगे। अगर आपका आईडी कार्ड स्मार्ट कार्ड है जिसमें इंग्लिश और उर्दू दोनों में नाम लिखे हुए हैं तो आप अपना नाम इंग्लिश में ही लिखेंगे। लेकिन अगर आपका सिंपल कार्ड है जिसमें आपका नाम उर्दू में लिखा हुआ है तो एक बात आपने याद रखनी है कि यहाँ पे आपने अपना नाम उर्दू में ही लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे अपना एड्रेस टाइप करेंगे और एक बात आपने यहाँ पे याद रखनी है कि एड्रेस आपने अपना जो मुस्तकिल पता है वो यहाँ पे टाइप करना है, जो आपका परमानेंट एड्रेस होगा। जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो आपने नहीं पुट करना कि जिसको मौजूदा पता भी कहते हैं।
उसके बाद यहाँ पे आपने अपना डिस्ट्रिक्ट लिखना है, जो आपके एड्रेस के अंदर आपका ज़िला होगा, नीचे आपने तहसील लिखनी है। अब जैसे कि आप अपलोड आईडी कार्ड के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे आपने टेक टेक फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे कैमरे के, कि आपने फ्रंट कैमरे से तस्वीर लेनी है या आपने बैक कैमरे से तस्वीर लेनी है। अभी मैं जैसा कि आपके सामने टाइप कर रहा हूँ, ये फ्रंट कैमरा आ गया, ये बैक कैमरा आ गया, जो भी है, ठीक है। इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। जैसे कि आप ओके के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने एक कैमरा खुल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप नीचे टेक फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी जो वो स्नैपशॉट एक आ जाएगी, आपने अपनी यहाँ पे एक पिक्चर लगा देनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे नीचे अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिखना है। जैसा कि आप पाकिस्तान से हैं तो आपका एरिया कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है, नीचे आपने अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लिखेंगे नीचे वाले ऑप्शन पे कि आप मेल हैं फीमेल हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे अपने मेंबर्स लिखने हैं कि आपकी फैमिली में कुल कितने अफराद हैं, छोटे बड़े सबको आपने इंक्लूड कर लेना है। अब नीचे आप अपना आईडी कार्ड नंबर लिखेंगे और आईडी कार्ड नंबर लिखते हुए आपने कोई भी डैश नहीं लगानी, सिंपल आपने same to same exact ID card लिख देना, जिस तरीके से फ़ोन नंबर लिखा जाता है कि उसमें कोई भी डैशेज़ वगैरह नहीं लगानी। अब नीचे जैसे ही आप अप्लाई डेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डेट आ जाएगी कि आपने कौन सी डेट को अप्लाई किया था। सबसे पहले आपने महीना लिखना, उसके बाद डेट लिखेंगे, उसके बाद आपने साल लिख देना है। तो जितनी जल्दी पॉसिबल हो सके आप इस फॉर्म को फिलअप करके सबमिट करवा दें, क्योंकि इसकी अभी जो एंड टाइम है वो तो नहीं बताया गया, लेकिन कोई पता नहीं है कि कब इसकी जो सबमिट फॉर्म जो वो एंड हो जाए। तो सिंपल आपने सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको एक ईमेल रिसीव हो जाएगा, आपके नंबर पे नोटिफिकेशन आ जाएगा मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। तो अगर फिर भी आपको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने फेसबुक, व्हाट्सअप, यूट्यूब के ग्रुप के लिंक दे दिए हैं, आप वहाँ पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा स्क्रीन के ऊपर मेरा व्हाट्सअप नंबर आ रहा है, आप यहाँ पे भी हमारे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों की भरपूर तौर पर रहनुमाई की जाएगी। मुझे।